उत्तर भारत में कोहरे का कहर और सर्दी का सितम कम होने का नाम नहीं ले रहा। वहीं इसका व्यापक असर गोंडा जिले में भी देखने को मिल रहा है। भीषण ठंड और बर्फीली हवाओं ने लोगों पर कहर बनकर उनका जीना हराम कर दिया है। कड़ाकों की ठंड और बर्फीली हवाओं ने खासकर बच्चों और बुजुर्गों के लिए आफत का सितम जो है ढाया है, जिससे जिले के जनजीवन अस्त व्यस्त नजर आ रहे हैं। वहीं कोहरे के कहर ने सड़कों पर मौत का सबब बन रहा है। विजिबिलिटी ना होने के चलते दुर्घटनाएं अधिक हो रही है और लोगों की मौत हो रही है। वहीं कोहरे से अधिकांश ट्रेनें अपने निर्धारित समय से काफी लेट भी चल रही है, जिससे यात्रियों को काफी मशक्कत का सामना करना पड़ रहा है। जानलेवा ठंड से बचने के लिए लोग अपने घरों से बहुत ही आवश्यक कार्य पड़ने पर ही बाहर निकल रहे हैं। भीषण ठंड को देखते हुए जिला प्रशासन ने एक से बारह तक के सभी स्कूलों को सात जनवरी तक बंद कर दिया है, लेकिन डिग्री कॉलेज और यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले छात्र और छात्राएं भी अपने घरों में कैद रहने को मजबूर है। बता दें कि लगातार जो है ठंड का सितम यहाँ पर देखने को मिल रहा है और इसी पर फरियादों की फरियाद सुनी जा रही है। ऐसे फरियादियों को भी कंबल बांटे जा रहे हैं जो गुर्बत की जिंदगी से मुब्तला थे, लेकिन इन सबके बावजूद सर्दी का सितम और कोहरे का कहर के आगे सभी व्यवस्थाएं भी फीकी पड़ती नजर आ रही है। गोंडा से तुफेल खान की रिपोर्ट।
हमरो खींचे दिया।